दोस्तों कई बारिया होता है कि आप पीडित हैं यहाँ पर आपके साथ कोई घटना होता है और आप यहाँ पर अपनी सिकायत को लेकर जब पुलिस थाने जाते हैं तो फिर वहाँ पर जो भी पुलिस अधिकारी होते हैं वे आपके फैयार को नहीं लोज करते हैं और जब चानून समझाते हैं तो आपको थपड जड़ देते हैं आपको गाली देते हैं और आपके उपर जूठा मुकदमा बना देते हैं या फिर कई बार यह भी होता है कि वह बगल वाले पाटी के परभाव में आ जाते हैं इस कारण से भी फैयार दर्ज नहीं करते हैं और उल्टे आपका इससे कर सकते हैं और बीडियो कर सकते हैं और कोई भी पुलीस वाला अको इस बात के लिए अधिकार है कि वीडियो बनाका कई लोग का यहां भी सवाल होता है कि वेडियो बनाना ओडियो बनाना किसी का लीगल है या फिर नहीं है तो दोस्तों गर कोई गलत करे तो आपके यहां पर अधिकार बनता है अगर आप भारत के नागरिक हैं आप एक सब नागरिक हैं तो फिर यहां पर आपका ड्यूटी है या वीडियो बना सकते हैं कोई भी पुलिस वाला इसके लिए आपको मना नहीं कर सकता है तो अगर आप थाने जाते हैं आपके सब मिस्भी हैप किया जाता है आप कोई धंकी दिया जाता है और आपको थपड जड़ दिया जाता है तो अगर संभव हो तो आप वीडियो ताकि जो speech post का जो receiving है आपके पास सबुत के तोर पर है कि आपने SSP को complain किया आप यहाँ पर उसके उपर के अधिकारियों को भी complain कर सकते हैं आप यहाँ पर अगर आप इतना जगह complain करेंगे तो फिर निश्ची थी जो भी दोसी पुलिस करमी है उनके उपर करवाई जरूर होगी और अगर कहीं से बात नहीं बने तो फिर आप वह किलिखे माध्यम से कोट में CRPC के section 156 section 3 में जो भी दोसी पुलिस करमी है उनके उपर केस दर्च करा सकत हैं और जब मामला कोट में जाएगा तो करवाई होना तय है चाहे वह पुलिस अदिकारी किसी भी पद पर किमने हो तो दोस्तों अगर आप थाने जाते हैं आप एफ़यार दर्च कराने जाते हैं लेकिन जब आप कानून की बात करते हैं तो पुलिस वाले को बुरा लग ज सकते हैं आप tief क्रäफ सब पीरो से भी कंप्लेंड कर सकते हैं और कहीं से बात नहीं बने तो आप अपने वकीन थे बात करके सीधे कोट में उस प्लिस यूमेकने टॉपिक के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल लगए।